जार्खन राची के नस्दीक दिला खुंटी बोतलोग गाम बच्चे को जर्म देते समय सुभानी की हालत बिगरती गई मा और बच्चे को बचाने के लिए 35,000 का कर्स लेना पड़ा बदले में गिर्वी रखनी पड़ी 3,5 एकर जमीन शुरू हुआ कभी ना तूटने वाला कर्स का चक्रवियो पेट भरने के लिए अपनी ही जमीन पर मजदूरी करने लगे चारों तरफ निराशा ही निराशा कुछ पल की राहत जोंडते देशी शराब में धिरे धिरे शराब शरीर पर हावी हो गई यह जिन्दगी से हारने का गम था जब बरबादी का जश्न कहना मुश्किल सुभानी के गाउं में एक स्वसाहिता समुह था सुभानी भी उसकी सदस्या थी समुह नया था इसलिए चाहकर भी सुभानी की ज्यादा मदद नहीं कर सकता था 2009 में केंद्यो सरकार की स्वन जयनती ग्राम स्वरोजगार योजना के तहट एक खास प्रोजेक्ट शुरू हुआ ताकि सुभानी जैसे लोगों को मदद मिले और उनकी आजीवीका का कोई साधन बने तैह हुआ सुभानी मुर्गी पालन शुरू करे जिसके लिए उसे दिया जाए 20 हजार उपए का कर्स लेकिन एक डर था जिसने सुभानी के कदम जकड लिए पहले से ही कर्स में डूबे थे जमीन भी गिरवी पड़ी थी और कर्स कैसे ले लेती समूख के दूसरे सदस्यों, सरकारी अधिकारियों और गाम वालों ने समझाया सुभानी तैयार हो गई 20 हजार का रेंड मिला और मुर्गी पालन के लिए मिली खास ट्रेनिंग कदम कदम पर उसका हाथ ठामने, आगे आई तोरपा ग्रामेंड पोल्ट्री कोपरेटिव कोपरेटिव वालों ने ट्रेनिंग दी, चूजे दिये, वही अपना डॉक्टर और सुपरवाईजर भेजते हैं सुभानी की सारी मुर्गियां गाउं में ही कोपरेटिव वाले खरीद लेते हैं सुभानी और उसके पती को करनी है तो सिर्फ मेहनत सुभानी में पोल्ट्री फार्म के साथ ही सबजियां उगानी शुरू की ताकि कुछ और पैसे कमा सके सुभानी बैंक से लिया कर्स्तो चोका ही रही है दस हाजार रोपय जवा कर सुभानी ने साढ़े तीन एकड में से एक एकड जमीन सहुकार से छुड़वा ली सुभानी एक बार फिर अपनी जमीन की मालकेन इश्वर का नाम लिया और प्रण लिया कि बागी की जमीन भी सहुकार से छुड़वा लेगी